Hello, let's begin with the topic the Great Smog of London 1952। आज का टॉपिक ये है। तो इस टॉपिक पे आने से पहले हम जानेंगे कि स्मॉग क्या होता है। तो स्मॉग दो वर्ड से बना हुआ है, फॉग और स्मोक से। फॉग क्या होता है? लो लाइंग जो क्लाउड होते हैं, जो कि किसकी इन्फ्लुएंस की वजह से होते बनते हैं, नियर बाई बॉडीज़ होती हैं, जैसे सरफेस, अर्थ की सरफेस हो गई या वाटर जो टोपोग्राफी या विंड कंडीशन की वजह से ये जो फॉग होता है ये बनता है, है क्योंकि अर्थ के सरफेस के ऊपर एयर है और एयर के बीच में वाटर भी होते हैं। तो इस अर्थ की सरफेस की वजह से या इसमें जो वाटर बॉडीज़ होती हैं उनकी इन्फ्लुएंस में जब ये एयर और उसके वाटर ड्रॉपलेट आते हैं तो फॉग बनती है, जो कि लो लाइंग क्लाउड भी हम इसको बोलते हैं। और स्मोक क्या हो गया? स्मोक जो पोल्यूटेंट गैसेस रिलीज़ होती हैं, चाहे ऑटोमोबाइल से हो या इंडस्ट्रीज़ में से हो, तो ये दोनों जब फॉग और स्मोक दोनों मिलते हैं तो बनता है स्मॉग। और ये टर्म जो क्वाइन की थी स्मॉग की, वो की थी डॉक्टर हेनरी एंटोन दे देवो ने इन 1905 में एक पेपर में उन्होंने ये क्वाइन की थी टर्म, जिसका नाम था पेपर का फॉग एंड स्मोक। तो सिंस then 1905 से हम इस टर्म को अब यूज़ कर रहे हैं, एज ए स्मॉग कहते हैं, जो कि combination of fog and smoke का कम्बिनेशन होता है। कई बार ये क्वेश्चन आता है कि स्मॉग क्या चीज़ होती है। तो नेक्स्ट हम चलेंगे अपने टॉपिक पर कि great smog of the great smog of London 1952 क्या चीज़ थी। तो इसमें क्या हुआ था कि ये London क्या चीज़ है, ये ब्रिटेन की कैपिटल है, ब्रिटिश की कैपिटल है, इंग्लैंड की। तो यहाँ पर ये स्मॉग का इंसिडेंस हुआ था, जिसको किलर फॉग भी कहते हैं। 1952 में ये हुआ था, तो इस वजह से इसको बोलते हैं the great smog of London 1952। वो ये एक सीवियर एयर पोल्यूशन इवेंट था जिसने ब्रिटिश कैपिटल को बहुत अफेक्टेड किया था। ये इंसिडेंस हुआ था दिसंबर 1952 में। तो इसमें हुआ क्या था कि जो स्मॉग की थिक लेयर है वो बन गई थी शहर के ऊपर, London शहर के ऊपर, और जो कि लगभग पाँच दिनों तक ये जो स्मॉग की लेयर वहाँ शहर के ऊपर रही थी, जिसकी वजह से हज़ारों लोग मारे गए थे। तो ये कब शुरू हुई थी? दिसंबर फ्राइडे का डे था, आ दिन था दिसंबर फोर को, और ये ट्यूसडे नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1952 तक ये हुई थी, ये इवेंट हुआ था, जिस उसके बाद ये डिस्पर्स हो गई और फिर बाद में मौसम चेंज होने की वजह से ये डिस्पर्स, ये स्मॉग जो है ये डिस्पर्स हो गया था।
तो हुआ क्या था कि London had suffered since thirteen century from air quality. London क्योंकि काफ़ी डेवलप्ड नेशन है ये यूरोप के सारे, तो London सिटी जो है उसमें बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ लगी हैं, बहुत सारी गाड़ियाँ ऑटोमोबाइल चलती थी। तो थर्टीन सेंचुरी से ही वहाँ पर एयर क्वालिटी ख़राब चल रही थी, जो कि ये काफ़ी सिक्सटीन हंड्रेड में जो है ये एयर क्वालिटी काफ़ी वहाँ पर ख़राब पहले भी नोट की जाती रही है। तो ये फाइनली 1952 में ये कंडीशन वर्स हो गई और Smog जैसी कंडीशन वहाँ बनी और लोगों को, हज़ारों लोगों की जानें गई। तो इसमें हुआ क्या था कि दिसंबर में वैसे भी, और ये नॉर्थ पोल की तरफ रीजन आता है, नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है ब्रिटेन भी, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिसंबर में सर्दी होती है, कोल्ड वेदर था, उसके साथ ही साथ एंटी साइक्लोनिक कंडीशन बन गई थी। साइक्लोन में तो बहुत डिस्टर्बेंस होती है, हवा चलती है ये, और एंटी साइक्लोन में ज़्यादातर क्या होता है कि हवा स्टेगनेंट रहती है, और दूसरे नंबर पर प्रेशर जो सेंटर में होता है हाई होता है और बाहर लो होता है एंटी साइक्लोनिक की कंडीशन में। तो ये हमने साइक्लोन एंटी साइक्लोन पढ़ा हुआ है इसी चैनल पे, ये आप इसको चेक कर सकते हैं। तो और क्या हुआ था, विंड लेस कंडीशन हो गई थी, विंड नहीं चल रही थी, जिसकी वजह से शहर के ऊपर Smog इकट्ठा हो गया था। तो ये एयरबॉर्न कलेक्टेड ये पोल्यूटेंट्स जो थे, जो कि ख़ास कर जो कोयला वगैरह तब जलाया जा जलाते थे, ताकि बहुत सारे कारण थे जिसके लिए कोयला जलाया जाता था, तो उसके वजह से जो पोल्यूटेंट निकले थे उनकी वजह से क्या हुआ, फॉग स्मोक मिलकर बन गया Smog बना था। तो ये चीज़ हुई थी London में 1952। तो 4 दिसंबर उन्नीस सौ बावन में हुआ क्या था कि एंटी साइक्लोन कंडीशन बन गई थी और विंडलेस कंडीशन थी London के ऊपर, हवाएँ नहीं चल रही थी, बिल्कुल स्टेगनेंट थी और TemperatureInversion हो गया था। ये क्या होता है अभी हम समझेंगे इसको भी। और जिसकी वजह से जो कोल्ड एयर थी वो नीचे आ थी और जो वार्म जो लाइट एयर होती है वो ऊपर थी, तो वहाँ पर मिक्सिंग ऑफ एयर भी नहीं हो पा रहा था, जिसकी वजह से क्या हुआ था, और जो फॉग थी वो मिक्स हो रही थी, जो घरों से स्मोक निकल रहा था, पोल्यूटेंट गैसेस निकल रही थी, या इंडस्ट्रीज़ की चिमनी से निकल रही थी, या मोटर व्हीकल्स से जो निकल रही थी पोल्यूटेड गैसेस, वो फॉग के साथ मिक्स हो रही थी सारी की सारी, और बाकी पोल्यूटेंट्स भी जो ऐड हो रहे थे सल्फर डाइऑक्साइड के साथ साथ, तो स्मोक और फॉग मिलकर बन रहा था Smog.
और जो पार्टिकुलेट मैटर थे और सूट जो थे ये उसको उन, वो मिलकर Smog को क्या का, क्या कलर बन गया था Smog का येलो ब्लैक ब्लैक कलर, जिसको नाम दिया था पी सुपर। जैसे पी का सूप होता है येलो कलर का, उस तरह का इसकी वजह से इसका नाम रखा pea super. Pea super, pea super also known as black fog, इसको पी सुपर भी कहते थे। जो London Smog हुई बनी, इसको पी सूप, पी सुपर और ब्लैक फॉग कहते थे, या किलर फॉग ऑफ और Smog is very thick often ये येलोइश कलर की थी, थोड़ी ग्रीनिश और ब्लैकिश फॉग थी, जो कि क्या था, ये पूरे तरीके से एयर पोल्यूशन कॉज की वजह से थी, एयर पोल्यूटेंट था ये सारा का सारा, जिसमें सूट पार्टिकल पार्टिकुलेट्स थे और साथ साथ में सल्फर डाइऑक्साइड थी। और इस फॉग का स्मेल भी जो थी बिल्कुल डिफरेंट थी, स्मोकी और केमिकल तरह जैसे केमिकल्स होते हैं इस तरह की इसकी स्मेल भी थी। नेक्स्ट, जैसे हम जानेंगे अभी कि नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, ये जैसे अर्थ सरफेस है ये वाली, वो सन की रेडिएशन जब आती हैं, जब नॉर्मल कंडीशन की ये जो है नॉर्मल कंडीशन, TemperatureInversion में क्या होता है ये डिफरेंस हम देखेंगे। तो क्या होता है नॉर्मल कंडीशन में जब सन से रेडिएशन आती हैं और ये अर्थ सरफेस से टकराती हैं, तो एक तो अर्थ की सरफेस वार्म होती है और उसके साथ लगी हुई हवा भी जो है वो भी वार्म हो जाती है, जैसे इधर लिखा भी है वार्म एयर, ये वाला वार्म एयर, तो अर्थ सरफेस वार्म होगी, इसके साथ सटी हुई हवा भी गर्म हो जाती है। और वार्म एयर जो है वो लाइट कलर की होती है, इसका वजन मतलब वेट जो है लाइट होता है, वेट क्या होता है लाइट होता है। और कोल्ड जो एयर होती है उसका वेट क्या होता है हैवी होती है, वो ज़्यादा वजन होता है। अब जब सन से रेडिएशन होएँगी और सरफेस को क्या करेंगी वार्म करेंगी, तो इसके साथ सटी हुई हवा भी जो है, क्योंकि अर्थ के सरफेस के ऊपर क्या है एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर क्या है गैसियस पार्ट जो होता है उसको एटमॉस्फेयर कहते हैं। और लेयर्स जो हैं एटमॉस्फेयर की लेयरिंग भी है, जिसमें सबसे पास वाली जो लेयर होती है उसको ट्रोपोस्फीयर कहते हैं, नेक्स्ट को स्ट्रेटोस्फीयर, फिर मीजोस्फीयर, फिर एक्सोस्फीयर। इस तरीके से एटमॉस्फेयर की लेयर्स हैं। तो हम ट्रोपोस्फीयर में ये देखते हैं कि अर्थ सरफेस के पास टेम्परेचर ज़्यादा होता है और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते जाते हैं away from the earth surface, temperature कम होता जाता है। तो यही कंडीशन होती है कि नॉर्मल कंडीशन में अर्थ पे जब सन की रेडिएशन पड़ती है, अर्थ की सरफेस गर्म होती है, उसके साथ में सटी हुई जो हवा होती है वो भी गर्म रहती है। और ये गर्म हवा लाइट वेट की होती है, ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाती है, मूव करती है मिक्स, और जो हैवी कोल्ड एयर है वो नीचे की तरफ मूव करती है। इस तरीके से एयर की मिक्सिंग होती है नॉर्मल कंडीशन में। लेकिन London में क्या हुआ कि London में TemperatureInversion हुआ।
कि जहाँ पर जब सर्दी का मौसम था, बहुत ठंड थी, तो अर्थ की सरफेस जो है वो ठंडी हो गई और इसके साथ में सटी हुई हवा जो है वो भी ठंडी हो गई। ये देख रहे हैं हम कूल एयर, कूल एयर ऊपर होती है और वार्म एयर नीचे होती है, लेकिन यहाँ पर टेम्परेचर का इन्वर्जन हो गया, उल्टा हो गया, इन्वर्स हो गया, जिसकी वजह से कोल्ड एयर नीचे है और वार्म एयर यहाँ पर ऊपर देख रहे हैं। ऊपर वाली वार्म है लेकिन नीचे वाली कोल्ड एयर अर्थ सरफेस की ठंडा होने की वजह से एयर भी कूल हो गई ऊपर। इस वजह से क्या हुआ कि ये यहाँ पर मिक्सिंग नहीं हो पा रही, क्योंकि लाइट वाली जो जिसका वजन कम है एयर का, वार्म एयर, वो नीचे तो आएगी नहीं, और ये हैवी एयर जो कूल एयर है ये इसका वजन ज़्यादा है, ऊपर नहीं जाएगी, नीचे ही रहेगी। तो यहाँ पर जो है एयर मिक्सिंग नहीं हो पा रही थी, मिक्सिंग ऑफ एयर नहीं हो पा रहा था, सर्दियों के दिन थे, तो ये London में तो TemperatureInversion हो गया था, जिसकी वजह से यहाँ पर जितनी भी एक चिमनीज़ लगी थी या ऑटोमोबाइल से धुआँ निकल रहा था या घर से जो जला रहे थे कोल वगैरह, उसकी गैसेस यहीं इकट्ठी हो रही थी और फॉग भी बना हुआ था, क्योंकि कोल हो गई थी एयर, तो यहाँ की सटी हुई जो एयर ड्रॉप, वाटर ड्रॉपलेट थे वो भी फॉग भी बना हुआ था इसका। तो इसके अलावा यहाँ पर जो पोल्यूटेंट थे, जो स्मोक था वो भी निकल रहा था, तो फॉग प्लस स्मोक बनने की वजह से, मिलने की वजह से यहाँ पर बन गया हुआ था क्या, Smog. तो इसी को बोलते हैं किलर Smog, जो कि लगभग 4 दिसंबर से 9 दिसंबर के बीच में ये कंडीशन रही थी। उसके बाद वेदर कंडीशन चेंज हुई, मौसम चेंज हुआ, तो ये सारा फिर डिस्पर्स हुआ और फिर कंडीशन वहाँ London की ठीक हो पाई थी। तो कुछ रीज़न क्या है ग्रेट जो ये Smog of 1952 का जो है, उसमें एक तो कोल्ड वेदर था, दूसरा एंटी साइक्लोन डिप्रेशन था, कंडीशन थी, विंडलेस कंडीशन थी, विंड नहीं थी, हवा नहीं चल रही थी वहाँ। एयरबॉर्न पोल्यूटेंट जो थे, जो कि कोयला जलाने से बहुत सारे एयरबॉर्न पोल्यूटेंट वहाँ इकट्ठे हो गए थे, और बाकी पोल्यूटेंट मटेरियल भी निकल रहा था, स्मोक निकल रहा था, जैसे एग्जॉस्ट फ्रॉम पर्टिकुलर, जैसे कोई जो रेलवे इंजन से वहाँ से, या डीजल फ्यूल जो बसेस वगैरह थी वो भी पोल्यूटेंट मिल रहे थे। तो ये रीज़न थे ये बहुत सारे कि ये हुआ था। इसके अलावा कोल फैक्टर में क्या हुआ था कि बहुत ज़्यादा ठंड थी, जिसकी वजह से जो London के लोग थे उन्होंने कोयला जलाकर अपने आप को गर्म कर रहे थे, वार्म करने के लिए कोयला बहुत जलाते थे। इसके अलावा क्योंकि उन दिनों में 1952 में जब हुआ था ये सेकंड वर्ल्ड वार ख़त्म होने के बाद, वहाँ पर जो कोयला था जो हाई ग्रेड वाला था, अच्छा वाला था, वो एक्सपोर्ट कर दिया गया था। तो वहाँ पर लो ग्रेड जिसमें सल्फ़र ज़्यादा था वो कोयला अवेलेबल था, जिसको जलाकर वहाँ सल्फ़र डाइऑक्साइड भी बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो गई थी। इसके अलावा वहाँ पर बहुत सारे कोल फायर्ड पावर प्लांट थे, पावर स्टेशन थे, जिससे कोयला जलाकर बिजली तैयार होती थी London में, वो London बाज़ार के मतलब जो सिटी थी वहाँ अंदर थे, वहाँ पर बहुत सारे पावर प्लांट्स, तो वहाँ पर भी कोयला जल रहा था, वो भी इकट्ठे हो गए थे। तो फोर दिसंबर 1952 में ये एंटी साइक्लोनिक कंडीशन बन गई, जिसकी वजह से TemperatureInversion हुआ, क्योंकि कोल्ड टेम्परेचर था, हमने देखा कि TemperatureInversion क्या होता है, है और बहुत सारी एयर वगैरह वहीं ट्रैप होकर रह गई, रह गई थी, क्योंकि जो कोल्ड एयर नीचे थी और ऊपर वार्म एयर थी, तो मिक्सिंग भी नहीं हो पा रही थी। तो इससे क्या हुआ कि बहुत सारी जैसे गैसेस, जो पोल्यूटेंट गैसेस थी वो इकट्ठी हो गई, सल्फर डाइऑक्साइड जैसे वगैरह गैसेस, और जिनकी वजह से क्या हुआ कि बहुत सारे पोल्यूटेंट्स इकट्ठे हो गए और वो हार्मफुल थे। आगे भी क्या इफेक्ट पड़े, तो जब ये London Smog हुआ उसकी वजह से क्या इफेक्ट पड़े London के, के लोगों के ऊपर, तो इसमें क्या क्या हुआ था, it causes, cause the major disruption by reducing visibility and even pen-, penetrating indoor areas. एक तो घरों के अंदर भी जो है पोल्यूटेंट्स आ गए थे, जो smog है वो आ गया था, और विजिबिलिटी बहुत कम हो गई थी कि देख नहीं पा रहे थे, जैसे चारों, चारों तरफ कोहरा ही कोहरा था, जैसे जिसको बोलते हैं धुंध टाइप, वो थी। विजिबिलिटी जो है वो रिड्यूस हो गई थी, जिसकी वजह से जो गाड़ियाँ वगैरह चलाते थे, जैसे ये पूरे तरीके से जैसे फॉग ही फॉग है, smog है, तो गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल हो गया था, वहाँ दिखता नहीं थे रोड वगैरह आगे। ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरे तरीके से सीज हो गया था। एयरपोर्ट्स और बाकी जो ट्रांसपोर्टेशन है जहाँ पर सिग्नल चाहिए होते हैं, जैसे रेलवे वगैरह में भी, उनको ऑपरेट करना मुश्किल हो गया था, वो भी ठप पड़ गया था पूरे तरीके से। इसके अलावा जो एसेंशियल सर्विसेज हैं जैसे एम्बुलेंस वगैरह सर्विस भी रुक गई थी, क्योंकि गाड़ी चल ही नहीं पा रही थी, विजिबिलिटी नहीं थी देख, तो वो प्रॉब्लम थी। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जितने भी थे, स्कूल कॉलेजेस वगैरह चाहे यूनिवर्सिटीज़ हों, वो बंद हो गई थी। बिजनेस जो हैं ठप हो गए थे। थिएटर्स जो हैं वो नहीं चलने रहे थे, वो भी बंद हो गए थे, क्योंकि इवन अगर सीट पर लोग बैठे हुए हैं तो इंडोर में भी आ गई थी smog, तो वहाँ पर वो, वो स्क्रीन्स को नहीं देख पाते अपनी सीट से, ये चीज़ था। या स्टेजेस में कोई लोग अगर परफॉर्म कर रहे हैं तो वो विजिबल नहीं हो पाते थे, इतनी ज़्यादा smog जो है वो हो गया था। इसके अलावा स्पोर्ट्स लीग जितने भी थे वो कैंसिल हो गई थी, स्पोर्ट लीग्स। और बिल्डिंग के एक्सटीरियर में, बाहर में पूरे तरीके से जो है ब्लैक सूट इकट्ठी हो गई थी, वो भी दीवारें वगैरह भी काली पड़ गई थी। और क्या हुआ था, पोल्यूटेंट जो हैं वो इंडोर एरियाज़ में भी पेनिट्रेट कर गए थे, घरों के अंदर भी ये चीज़ें देखने को मिली थी।
ये कुछ पिक्चर हैं जो उस टाइम की हम देख पा रहे हैं कि कैसे एक ट्रैफिक वाला है जो ये पकड़ कर मिसाल पकड़ कर खड़ा है सिग्नल देने के लिए कि इस तरीके से चीज़ें ठप गई थी। वो गाड़ियों को देख पा रहे हैं कि विजिबिलिटी कितनी कम है। ये लंदन ब्रिज है, इसको हम देख पा रहे हैं। तो ऐसी कंडीशन थी, लोग मास्क पहन कर निकलते थे क्योंकि जो वो पोल्यूटेंट गैसेज हैं अंदर ना जाएं, रेस्पिरेटरी सिस्टम को ख़राब ना करें। तो इस तरह की कंडीशंस तब बन गई थी। यूके के मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के डेटा के हिसाब से तब 1000 टन्स ऑफ स्मोक पार्टिकुलेट्स जो हैं वो एमिट हुए थे, रिलीज़ हुए थे उस उन पाँच दिनों में। 140 tons of hydrochloric acid HCl, 14 tons of fluorine compounds release हुए थे, एमिट हुए थे। ये 370 tons of sulphur dioxide release हुआ था, एमिट हुआ था, जिसको जो कन्वर्ट हो गया था रिएक्शंस के थ्रू 800 टन्स ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड में। और इसमें डेथ टॉल कितना होता है, यूके गवर्नमेंट ने जो एस्टिमेट किया था कि लगभग चार हज़ार लोग जो हैं इस Smog की वजह से, London Smog की वजह से मरे थे। और और आज रियल नंबर ऑफ जो फैटेलिटीज़ जो डेटा है उस हिसाब से जाना जाता है कि लगभग टेन थाउजेंड लोगों की जो है मौत हुई थी। और वन लाख लोग, मतलब वन लाख पीपल जो थे वो बीमार पड़े थे इससे और इफ़ेक्टेड हुए थे काफ़ी, जिसमें उनकी रेस्पिरेटरी ट्रैक जो है वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टेड हुआ था। जो ज़्यादातर जो डेथ्स हुई थी वो रेस्पिरेटरी ट्रैक में प्रॉब्लम आने की वजह से हुई थी, जैसे कि सांस के रिलेटेड जो है, है वहाँ से दम घुटने की वजह से वगैरह जो है वो बीमारी फैली थी ज़्यादा, जब मौतें हुई थी। ये जहाँ पर कि विंड जो जो लंग्स थे वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टेड हुए थे, फेफड़ों में ये Smog जो है वो बढ़ गई थी। तो ये चीज़ें देखने को मिली थी। इसके अलावा क्या था, ये बहुत ज़्यादा Smog जो है लीथल थी और ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो क्लास जो लोग इफ़ेक्टेड हुए उसमें एल्डरली लोग आते हैं, जो बूढ़े लोग थे ज़्यादा इफ़ेक्टेड हुए क्योंकि उनका रेस्पिरेटरी सिस्टम थोड़ा वीक होता है। चिल्ड्रन इफ़ेक्टेड हुए, वो भी सेंसिटिव होते हैं, जिनको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स ज़्यादा हुई। इसके अलावा जो खाली इंसान ही नहीं, जो कैटल्स वगैरह थे, जो एनिमल्स थे, उनको भी इफ़ेक्ट पड़ा, उनको भी दम घुटा और उनका भी जो है जान जान को काफ़ी जाने मतलब उनकी भी गई लाश हुई। ये London Smog में हुआ था। तो बहुत सारे फिर London Smog के बाद बहुत सारे कंट्रोल मेजर लिए गए इन की इस तरह की कंडीशन एयर पोल्यूटेंट जो हैं पोल्यूशन ना देखने को मिले फ्यूचर में, तो उसके लिए बहुत सारे कंट्रोल मेजर भी लिए गए। तो इसमें क्या गया, इन्हें move to improve air quality को इम्प्रूव करने के लिए और एयर बॉर्न पोल्यूटेंट को रिड्यूस करने के लिए जो London के लोगों के घरों में जो फ्यूल यूज़ करते थे उन्होंने कोल से स्विच करके क्या यूज़ करना शुरू किया, नेचुरल गैस और अदर क्लीन फ्यूल्स यूज़ करने शुरू।
कोल को यूज़ करना बंद किया और क्लीन फ्यूल की तरफ स्विच हुए लंदन के लोग। दूसरा क्या हुआ कि उन्होंने क्लीन एयर एक्ट 1956 को पास किया था। ये कब किया? London smog, great smog of London 1952 हुआ। उसके बाद उन्होंने एक एक्ट बनाया था 1956 में, जिसमें बहुत सारे मेजर लिए गए ताकि एयर पोल्यूशन को कंट्रोल किया जाए, जिसमें introduction of smoke control areas बनाए गए। कुछ एरियाज ऐसे इंट्रोड्यूस किए गए जिनके स्मोक को कंट्रोल किया जाएगा, पोल्यूशन को, जो कि टाउन्स में और वगैरह सिटीज़ वगैरह में smokeless fuel could be burn. ये भी देखा गया कि जो जो ऐसे फ्यूल जलाएँगे जिसके उसमें स्मोक नहीं होता। इसके अलावा जो डोमेस्टिक सोर्स है हीट के लिए उनको क्या शुरू किया जलाना, क्लीनर कोल जिसमें सल्फ़र कंटेंट कम हो, बिजली या गैस वगैरह यूज़ करना शुरू किया इंस्टेड ऑफ जो कोल जलाते थे ज़्यादा या वो ख़राब कोल या लो ग्रेड वाला, उसको बंद किया। इसके अलावा क्या किया गया कि measure to prevent the emission of dark smoke from the chimney से जो डार्क स्मोक वगैरह निकलता था उसको भी एक्ट जो है उसमें ये भी कंट्रोल करने के लिए एक्ट में ये प्रोविज़न भी रखा गया। इसके अलावा जो पावर स्टेशन थे, जो कोल पावर स्टेशन थे, खा, खासकर कोल बेस जो कोयला जलाकर जलाए जाते थे, उनको भी मूव किया गया, सिटी से बाहर ले जाया गया, शिफ्ट किया गया। इसके अलावा जो हाइट ऑफ चिमनी है, जो हम जैसे ईंटों का भट्टा होता है या कुछ जो लगी होती है उसको चिमनी बोलते हैं, धुआँ निकलता है जहाँ से, उनकी हाइट बढ़ाई गई ताकि एयर जो है कि जो भी पोल्यूटेंट गैसेज निकले वो ऊपर जाएँ दूर, तो वहाँ से डिस्पर्स हो जाएँ, क्योंकि ऊपर हवा चल रही होती है तेज़ तो वो नीचे ना आए, नीचे इकट्ठी ना हो। इसके अलावा new furnaces smokeless and grit and dust should be minimise. इसके अलावा जो जितना भी डस्ट के निकलती थी या कुछ और इस तरह की जो कंडीशन बनती थी उनको कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे मेज़र लिए गए। तो इसको कंट्रोल करने के लिए इस तरीके से ये कुछ है। तो ये कुछ कंट्रोल मेज़र थे जो कि लंदन Smog को कंट्रोल करने के लिए लिए गए थे। तो this is all about the topic great smog of London. Thank you.